दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel education meet में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं लेवल ऑफ management, यानी दोस्तों management के जो जो स्तर होते हैं, जिन जिन लेवल्स पे management होता है उसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो आइए दोस्तों ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो। तो दोस्तों ऐसा तो है नहीं कि management का कोई एक ही लेवल होता है या फिर एक ही आदमी management करता है। दोस्तों management हर लेवल पे होता है और हर लेवल पे management करने वाले लोगों को दोस्तों अधिकार दिए जाते हैं और साथ-साथ रेस्पॉन्सिबिलिटीज भी दी जाती है। मेनली दोस्तों हम इसको तीन पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, जैसा कि आपने सुना भी होगा, हम सब जानते हैं कौन सा लेवल दोस्तों। एक तो टॉप लेवल, एक उसके नीचे मिडिल लेवल और दोस्तों एक उसके भी नीचे लोअर लेवल या फिर सुपरवाइजरी लेवल भी हम इसे बोल सकते हैं दोस्तों। तो टॉप लेवल का management होगा, मिडिल लेवल का management होता है और दोस्तों लोअर लेवल का management होता है। इन सब के बीच में दोस्तों, इन तीनों लेवल के बीच में एक चेन बनी होती है, एक चेन बनी होती है, ठीक है। जितना बड़ा लेवल उतने ही ज़्यादा अधिकार, जितना बड़ा लेवल उतने ही दोस्तों ज़्यादा अधिकार होते हैं। और दोस्तों अधिकार ज़्यादा तो जिम्मेदारियां भी ज़्यादा साहब। मतलब दोस्तों टॉप लेवल से लेकर हम यदि नीचे लेवल तक आते हैं तो अधिकार कम होते जाते हैं, जबकि दोस्तों नीचे लेवल से हम ऊपर की लेवल जाएंगे तो हमारे दोस्तों जो रेस्पॉन्सिबिलिटी है, हमारी जिम्मेदारी है, वो बढ़ते जाएगी। एक एग्जाम्पल के थ्रू दोस्तों मैं आपको ये लेवल समझाने की कोशिश करता हूँ। जैसे दोस्तों रिलायंस कंपनी है, तो रिलायंस कंपनी के चेयरमैन कौन है? मुकेश अंबानी जी, ठीक है दोस्तों। तो ये आएंगे टॉप लेवल management में। क्यों? क्योंकि दोस्तों ये उनके चेयरमैन है, रिलायंस कंपनी के चेयरमैन है, तो ये आएगा दोस्तों टॉप लेवल management में, ठीक है दोस्तों। मैं दोस्तों राजस्थान में रहता हूँ, उन्होंने मुझे राजस्थान का हेड बना रखा है, रिलायंस कंपनी का राजस्थान का हेड बना रखा है मुझे। तो दोस्तों मैं किस में आऊँगा? मैं आऊँगा दोस्तों मिडिल लेवल management में। कौन से लेवल management में? मिडिल लेवल management में। अब दोस्तों राजस्थान के भी कई शहरों में इसके प्लांट या ऑफिसेज वगैरह हैं। जैसे दोस्तों उदाहरण के लिए लो जयपुर, तो जयपुर में जो इसके ऑफिस का हेड होगा, जयपुर में जो इसके ऑफिस का या प्लांट का जो हेड होगा दोस्तों वो आएगा लोअर लेवल management में। जहाँ एक्चुअल में वर्क होता है ना इसका, वो दोस्तों आएगा लोअर लेवल management में। इसमें दोस्तों मैंने आपको केवल एक लेवल समझाने की कोशिश की है, उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये लेवल समझ में आया होगा। अब दोस्तों टॉप लेवल में कौन-कौन आ सकते हैं? टॉप लेवल मतलब वीआईपी लेवल, आप ये बोल सकते हैं वीआईपी लोग जिसमें आते हैं वो आते हैं दोस्तों टॉप लेवल management के अंदर। अब वीआईपी लोग दोस्तों कौन होंगे? वीआईपी लोग होंगे डायरेक्टर, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, चेयरमैन होंगे कंपनी के, प्रेसिडेंट होंगे कंपनी के, या फिर वाइस प्रेसिडेंट्स हो सकते हैं, सीईओ यानी मुख्य कार्यकारी अधिकारी हो सकते हैं दोस्तों, जनरल मैनेजर के रूप में हो सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों सीएफओ यानी चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर, मुख्य वित्त अधिकारी, चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर, मुख्य परिचालन अधिकारी, ऐसे लोग आते हैं दोस्तों टॉप लेवल में। तो ये तो दोस्तों बात हुई टॉप लेवल management की। इसके अलावा दोस्तों मिडिल लेवल management में कौन कौन आएगा? जैसा कि दोस्तों मैंने बताया राजस्थान का हेड, तो राजस्थान का हेड का मतलब क्या होगा, यानी डिविजनल हेड, मतलब आप दोस्तों बोल सकते हैं मुख्य क्षेत्रीय प्रबंधक किसी एक डिवीज़न का। इसके अलावा दोस्तों कोई डिपार्टमेंट का हेड भी मिडिल लेवल management में आएगा। इसके अलावा परचेज का यदि डिपार्टमेंट है उसका मैनेजर है तो वो मिडिल लेवल में आएगा, सेल्स का मैनेजर है तो वो मिडिल लेवल management में आएगा, मार्केटिंग का है वो मिडिल लेवल में आएगा। इसके अलावा दोस्तों जैसे सीईओ यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, मुख्य कार्यकारी अधिकारी में आता है दोस्तों टॉप लेवल में। यदि केवल वो एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है ना, चीफ नहीं है लगा उसके आगे, यदि केवल वो एग्जीक्यूटिव यानी कार्यकारी अधिकारी है तो दोस्तों वो आएगा मिडिल लेवल management के अंदर, ठीक है। अब यदि दोस्तों बात की जाए लोअर लेवल या सुपरवाइजरी लेवल के अंदर, तो दोस्तों इसमें कौन आएगा? जो दोस्तों एक्चुअल जो एम्प्लॉय हमारे काम कर रहे हैं ना, एक्चुअल जो वर्कर काम कर रहे हैं उनको देखने वाले लोग, मतलब दोस्तों सुपरवाइजर, फोरमैन, पर्यवेक्षक, ठीक है दोस्तों, सेक्शनल ऑफिसर, इसके अलावा क्लर्क बोल सकते हो आप, सब डिपार्टमेंट एग्जीक्यूटिव, उप विभागीय अधिकारी आप बोल सकते हो। मतलब सबसे नीचे जो प्रैक्टिकल लेवल पर काम देखा जाता है ना, वो दोस्तों देखा जाता है सुप लोअर लेवल में के अंदर, ठीक है। और मिडिल लेवल क्या है दोस्तों, इन दोनों के बीच की कड़ी है, टॉप लेवल की और लोअर लेवल की कड़ी है। अब आइए दोस्तों तीनों को एक बार देख लेते हैं कि तीनों के क्या-क्या काम होते हैं और तीनों की क्या-क्या जिम्मेदारियां होती है। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं पहले टॉप लेवल management से। अब दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बता दिया कि कौन-कौन आता है, चीफ एग्जीक्यूटिव, सीईओ, चेयरमैन वगैरह आते हैं इसमें, ये तो मैंने आपको बता ही दिया है। अब दोस्तों ये लोग होते कौन है? ये लोग होते हैं दोस्तों लीड करने वाले, कंपनी को लीड करने वाले और सबसे ज़्यादा अधिकार और दोस्तों जिम्मेदारी वाले लोग होते हैं ये, ठीक है। मेन इनके फंक्शंस क्या है, मेन इनके कार्य क्या हैं दोस्तों। जैसे दोस्तों पहला कार्य यदि हम लें तो दोस्तों कंपनी का उद्देश्य निर्धारित करना, कंपनी या संगठन का उद्देश्य निर्धारित करना, determining the objectives of the enterprise. भाई दोस्तों कंपनी क्यों स्टार्ट कर रहे हो आप, ऑर्गेनाइजेशन क्यों आप स्थापित कर रहे हो, उसका कोई ना कोई ऑब्जेक्टिव तो होगा ना। हाँ भाई हम इस उद्देश्य के लिए ये कंपनी या, या ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट कर रहे हैं। तो दोस्तों ये जो है ना ऑब्जेक्टिव, उसका उद्देश्य क्या है मेन, वो दोस्तों ये निर्धारित करते हैं कौन, टॉप लेवल management के लोग। और दोस्तों ये शॉर्ट टर्म, इसके अलावा लॉन्ग टर्म के भी जो कंपनी के ऑब्जेक्टिव्स है वो बनाते हैं।
इसके अलावा दोस्तों ये क्या करते हैं, अब इन्होंने क्या ऑब्जेक्टिव मतलब कंपनी का उद्देश्य तो निर्धारित कर लिया, हाँ ठीक है कंपनी इसलिए स्थापित की जा रही है। अब दोस्तों उसको अचीव करने के लिए, उस उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए जो पॉलिसीज़ होंगी, जो नीतियाँ होंगी, जो प्लान्स होंगे हमारी, जो हमारी योजनाएँ होंगी, वो कौन बनाएगा दोस्तों, वो भी ये टॉप लेवल के management ही निर्धारित करेंगे। ठीक है, क्या कर लिया हमने, पहले ऑब्जेक्टिव निर्धारित कर लिया, फिर दोस्तों हमने क्या किया, प्लान बना लिए, पॉलिसीज़ बना ली। अब दोस्तों उन प्लान्स पे काम कौन करेगा, मिडिल लेवल के लोग करेंगे। तो दोस्तों जो मिडिल लेवल में काम करेंगे ना, उनको दोस्तों नियुक्त करेंगे, उनको जॉब देंगे ये लोग, टॉप लेवल के लोग ही तो उनको अपॉइंट करेगा ना यार, और कौन करेगा। ठीक है, तो साहब मिडिल लेवल पे काम करने वालों को जॉब दे दी। ठीक है, इसके अलावा क्या किया, इसके अलावा जो दोस्तों कंपनी में पैसा कहाँ से आएगा, कंपनी में पैसा आएगा कहाँ से और पैसा इन्वेस्ट कहाँ पर होगा, मतलब दोस्तों जो भी कंपनी का पैसा है कहाँ कहाँ से आ रहा है, जो भी रिक्वायरमेंट है वो कहाँ से पूरी होगी, ये निर्धारित करेंगे ये लोग। ठीक है, इसके अलावा जो है इन्वेस्टमेंट, मतलब इन्वेस्टमेंट का मतलब है जो इनकी संपत्तियाँ हैं, फिक्स असेट्स हैं, वो खरीदने का काम भी दोस्तों इन्हीं का होगा, जिससे दोस्तों जिससे अपनी कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन चलेगी। तो इन्वेस्टमेंट तो करना ही पड़ेगा ना, संपत्ति वगैरह तो खरीदनी पड़ेगी। तो दोस्तों ये काम भी टॉप लेवल का management ही करेगा। बाहरी दुनिया से या बाहरी लोगों से संपर्क, मतलब relationship with the outside world. जैसे दोस्तों आपने कभी ना कभी पेपर में पढ़ा होगा कि मुख्यमंत्रियों ने की कंपनी के सीईओ के साथ मीटिंग, कई क्षेत्रों में निवेश पर हुई चर्चा, फलाना फलाना कंपनी, जैसे रिलायंस कंपनी राजस्थान में 500 करोड़ का निवेश करेगी, टाटा कंपनी पंजाब में 1000 करोड़ का निवेश करेगी। तो दोस्तों ऐसी जो मीटिंगें होती है, मतलब बाहरी लोगों से जो कम्युनिकेशन स्थापित करना होता है, ये भी कौन करता है दोस्तों, टॉप लेवल management के लोग। मीडिया से बात करना, ये दोस्तों टॉप लेवल management का ही काम होता है। इसके अलावा दोस्तों हम बोल सकते हैं कि कंपनी के ग्रोथ के लिए उत्तरदायी, जो दोस्तों टॉप लेवल का management होता है ना, वो कंपनी के सर्वाइवल के लिए और दोस्तों ग्रोथ के लिए है ना रेस्पॉन्सिबल होता है। क्योंकि दोस्तों प्लान यही बनाते हैं, प्लान यही बनाते हैं, हालाँकि एग्जीक्यूट दोस्तों औरों को करना होता है, लेकिन दोस्तों प्लान में गलती होगी तो कौन जिम्मेदार होगा, टॉप लेवल के management ही तो होंगे ना। तो दोस्तों उसके लिए भी ये जिम्मेदार होते हैं। तो कहने का मतलब दोस्तों ये है, हालाँकि ये टॉप लेवल के management के अंदर आते हैं, लेकिन दोस्तों इनको भी अपने ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए घंटों देना पड़ता है कंपनी को। ऐसे नहीं टॉप लेवल पर बैठ गए तो मौज है, नहीं दोस्तों बहुत टेंशन होती है इनको भी। एक लोअर लेवल के कर्मचारी को तो क्या है, केवल दोस्तों 10 से 5 ही नौकरी करनी है और कुछ भी नहीं है।
लेकिन दोस्तों कंपनी की बहुत सारी ज़िम्मेदारी किस पर होती है? इन पर ही तो होती है दोस्तों। तो इनकी भी दोस्तों बहुत ही स्ट्रेसफुल लाइफ होती है और दोस्तों इनको पूरी डेडिकेशन कमिटमेंट के साथ काम करना पड़ता है ऑर्गेनाइजेशन के लिए। तो ये तो दोस्तों बात रही टॉप लेवल की। अब आइए दोस्तों थोड़ा नीचे आते हैं, जिसका नाम है मिडिल लेवल management का। अब मिडिल लेवल में दोस्तों मैंने आपको बता ही दिया कि डिपार्टमेंट के हेड आ सकते हैं, जैसे दोस्तों परचेज के हेड, सेल्स के हेड, फाइनेंस के हेड, मार्केटिंग के हेड या फिर डिवीज़न के हेड आ सकते हैं। तो ऐसे लोग दोस्तों आते हैं मिडिल लेवल में। अब ये लोग क्या हैं दोस्तों, जो भी टॉप लेवल के अधिकारियों ने प्लान बनाए हैं कंपनी के लिए, उनको दोस्तों एग्जीक्यूट करने का काम इन्हीं का है। उनको एग्जीक्यूट करने का काम इन्हीं का है दोस्तों, मिडिल लेवल management का। ये क्या करते हैं दोस्तों, एक धागे की तरह काम करते हैं किनके बीच में, टॉप लेवल और दोस्तों जो लोअर लेवल है ना हमारा management का, उनके बीच में एक धागे के समान काम करते हैं। तो इनके दोस्तों मेन फंक्शंस हम क्या-क्या ले सकते हैं, जैसे कि दोस्तों कंपनी की नीतियों या फिर योजनाओं की व्याख्या करना। दोस्तों ये लोग क्या करते हैं, मिडिल लेवल के लोग क्या करते हैं, ये जो टॉप लेवल का management जो भी प्लान बनाएगा ना कंपनी के लिए, तो उसकी दोस्तों एक्सप्लेन करते हैं, उसको उसको एक्सप्लेन करते हैं लोअर जो लेवल है उनके लिए। हाँ भाई इस तरह से आपको काम करना होगा, इस तरह से कंपनी के प्लान है, इस तरह से हमें काम करना है। तो लोअर लेवल को एक्सप्लेन करने का काम करते हैं जो भी पॉलिसीज़ बनाई गई है टॉप लेवल के management के द्वारा। इसके अलावा दोस्तों ये लोग दोस्तों जैसा कि मैंने बताया हेड होते हैं, हेड होते हैं कोई डिवीजन के या फिर कोई डिपार्टमेंट के। तो जैसे दोस्तों परचेज डिपार्टमेंट का कोई हेड है तो दोस्तों उसके डिपार्टमेंट की क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उसके डिपार्टमेंट में क्या-क्या एक्टिविटियाँ होनी है, ये सारा काम भी दोस्तों देखेगा मिडिल लेवल का management. इसके अलावा दोस्तों ये डिपार्टमेंट के जो हेड हैं वो खुद के डिपार्टमेंट में काम करने वालों को भी तो रिक्रूट करेंगे ना, नियुक्त करेंगे ना, तभी तो काम होगा दोस्तों। तो दोस्तों ये नियुक्ति भी देते हैं एम्प्लॉयज़ को खुद के डिपार्टमेंट में। इसके अलावा दोस्तों ये क्या करते हैं, जो लो management का काम होता है ना दोस्तों, उसकी दोस्तों ये एक रिपोर्ट भी तैयार करते हैं, उनकी परफॉर्मेंस देखते हैं दोस्तों और उस पर दोस्तों ये रिपोर्ट तैयार करते हैं। और दोस्तों जो भी लोग काम कर रहे हैं, एम्प्लॉयज़ हैं, उनको दोस्तों मोटिवेट करने का भी काम होता है इनका मिडिल लेवल का। इसके अलावा दोस्तों जो भी छोटे बड़े डिपार्टमेंट होते हैं उनके बीच में कोऑपरेट करने का काम करते हैं। तो ये तो दोस्तों बात रही मिडिल लेवल की। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं लोअर लेवल management यानी दोस्तों सुपरवाइजरी या फिर ऑपरेशनल लेवल की। अब जहां दोस्तों कंपनी का काम प्रैक्टिकली होता है दोस्तों, वो वाला लेवल होता है ये लोअर लेवल management का। हालांकि दोस्तों इनके पास बहुत ही लिमिटेड अधिकार होते हैं, लिमिटेड इनके पास अथॉरिटी होती है। ये दोस्तों क्या करते हैं, वर्कर्स को है ना इंस्ट्रक्शन देंगे और उनकी रिपोर्ट देंगे दोस्तों ये मिडिल लेवल management को। कहने का मतलब दोस्तों ये है कि कंपनी के प्रोडक्ट का क्या सीन है, कैसा है, वो क्वालिटी कैसी है, जो आउटपुट आ रहा है वो कैसा है दोस्तों, तो ये सारा डिपेंड करता है इसी लेवल पे। इसी लेवल के जो मैनेजर होंगे वो कैसा कार्य करते हैं, वो कैसा management करते हैं दोस्तों, वो सब डिपेंड करता है इसी लेवल पे। तो इनके कुछ काम या फंक्शंस हम देख लेते हैं दोस्तों।
वर्करों की दोस्तों समस्याओं को रिप्रेजेंट करना, मतलब श्रमिकों की समस्याओं का प्रतिनिधित्व करना। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया जो प्रैक्टिकली काम होता है इसी लेवल पे होता है, तो जो वर्कर हैं वो किससे कनेक्टेड होंगे, लोअर लेवल के मैनेजर से तो कनेक्टेड होंगे ना। तो दोस्तों जो भी ये इनकी प्रॉब्लम है ना, ये पहुंचाते हैं मिडिल लेवल लोगों को, उनकी समस्या को रिप्रेजेंट करते हैं ये लोअर लेवल के मैनेजर्स या management. इसके अलावा इनका दूसरा काम होता है दोस्तों अच्छा कार्यस्थल प्रदान करना, मतलब दोस्तों अच्छी वर्किंग कंडीशन देना अपने कर्मचारियों को। और दोस्तों जो ऑफिसर लोग हैं और जो वर्कर हैं उनके बीच में अच्छा रिलेशन बने, उनके बीच में अच्छा रिलेशन बने, ये भी दोस्तों ये लोग देखते हैं। इसके अलावा दोस्तों ये गाइड करते हैं, जो मिडिल लेवल के लोग होते हैं ना, तो वो एम्प्लॉयज़ को रिक्रूट करते हैं, नियुक्ति देते हैं। तो दोस्तों ये लोग क्या है, गाइड करते हैं उनको, हाँ साहब इस तरह से आप इनको नियुक्त कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों ये लोग क्या करते हैं, ये वर्करों से सीधी बातचीत करते हैं और यदि दोस्तों कोई सजेशन देते हैं वर्कर लोग तो दोस्तों उसका भी ये प्रॉपर ध्यान रखते हैं या फिर ध्यान रखना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों जो कंपनी के प्रोडक्ट है उसकी क्वालिटी का भी ध्यान रखना पड़ता है इनको। इसके अलावा दोस्तों कम से कम वेस्टेज हो, कम से कम रिसोर्सेज में कंपनी का काम हो, ये सब चीज़ों का ध्यान भी रखते हैं लोअर लेवल के management. और मोटिवेट करने का काम तो है ही दोस्तों वर्करों को सीधा, क्योंकि कनेक्ट रहते हैं उनसे। तो इस तरह दोस्तों ये कुछ काम होते हैं लोअर लेवल management के। तो दोस्तों हमने टॉप लेवल पढ़ लिया, मिडिल लेवल पढ़ लिया और लोअर लेवल पढ़ लिया। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको तीनों लेवल समझ में आए होंगे। तो टॉप लेवल का काम दोस्तों प्लान बनाना, मिडिल लेवल का काम दोस्तों वो प्लान कैसे पूरा होगा उसको एक्सप्लेन करना कि इस तरह से ये प्लान पूरा किया जाना है। और दोस्तों लोअर लेवल का काम क्या, उसको एग्जीक्यूट करना। मेनली जो काम होगा प्रैक्टिकली वो काम कौन करेगा, लोअर लेवल का management. तो आज के वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। वीडियो यदि पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें। धन्यवाद।